दोस्तों आप सभी को तो मालूम ही होगा कि मेरे पास सबसे पहले था पेंटियम G620 जो कि intel के सेकंड जनरेशन का प्रोसेसर था। अब सेकंड जनरेशन का प्रोसेसर होने का मतलब कि वो 32 नैनोमीटर के लिथोग्राफी पे बेस्ड था और ज़्यादा पावरफुल नहीं था, क्योंकि पहले के जो पेंटियम थे भाई उनके अंदर सिर्फ डुअल कोर आते थे, आजकल के पेंटियम की तरह हाइपर थ्रेडिंग नहीं रहती थी। ठीक है, तो मेरा जो पीसी है बहुत सारे ऐसे वर्क्स है जो कि मैं नहीं कर पाता था। ऊपर से मेरा जो रैम था वो भी लिमिटेशन था, मतलब सिर्फ 4 गीगाबाइट था, तो मुझे रैम भी अपग्रेड करना पड़ा। अब क्योंकि मेरे पास देखो यार सेकंड जनरेशन का प्रोसेसर था और मेरे पास ज़्यादा पैसे थे नहीं अपग्रेड करने के लिए, तो मैं यार मार्केट में ढूंढने लगा कोई ऐसा प्रोसेसर जो कि मतलब बजट में मुझे मिल भी जाए, अच्छा खासा मुझे गेमिंग परफॉर्मेंस दे दे, मेरी वीडियो वगैरह बराबर से एडिट हो जाए और यार मतलब कुछ ऐप्स जो वो क्रैश हो जाती थी, जो हैवी ऐप्स थी, और वो सब बराबर से चले। तो ढूंढते ढूंढते मुझे एक ऐसा प्रोसेसर मिल गया थर्ड जनरेशन का intel का, जो कि ना ही सिर्फ वैल्यू में अच्छा था, मतलब कि आपको परफॉर्मेंस भी अच्छा खासा करा देगा। और आज के जो गेम्स हैं वो तो AAA titles को मतलब एकदम हाईएस्ट सेटिंग्स पे तो नहीं चला पाएगा, क्योंकि आजकल के जो AAA titles होते हैं भाई वो ना 6 कोर यूटिलाइज कर लेते हैं, यहाँ तक कि मतलब 6 कोर और 12 थ्रेड्स भी कुछ कुछ यूटिलाइज कर लेते हैं, मतलब एक्सट्रीम सेटिंग्स पे। लेकिन यार यहाँ पे अगर आप मतलब बजट में आप एक अच्छा प्रोसेसर ढूंढने की कोशिश कर रहे हो और आपका सेकंड जनरेशन का मदरबोर्ड है या थर्ड जनरेशन का, तो आप यहाँ पे 1080 Ti वगैरह इसे पेयर करने वाले हो नहीं, और ना ही आप बहुत ज़्यादा गेमिंग में परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर रहे हो, तो यार वैल्यू के हिसाब से तो ये प्रोसेसर अच्छा है। ठीक है, अब इस प्रोसेसर में ऐसी क्या खूबियां हैं, मैंने इस प्रोसेसर को क्यों बाय किया, इस प्रोसेसर से मैं कितना ज़्यादा सेटिस्फाई हूँ, इन सभी चीज़ों को जानने के लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा। नमस्कार दोस्तों, Tech Suvidha में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अब आरंभ करते हैं। अब देखो गाइस, ये जो प्रोसेसर है ये है intel के थर्ड जनरेशन का i5, और इसका अगर मैं स्पेसिफिक मॉडल की बात करूँ तो ये है i5 3570। अब इस प्रोसेसर की खासियत क्या है, सबसे पहले तो ये 22 नैनोमीटर पे बेस्ड है, अनलाइक कि सेकंड जनरेशन का जो प्रोसेसर है वो 32 नैनोमीटर पे बेस्ड था, यानी कि यहाँ पे एक्चुअल में IPC का इंप्रूवमेंट हुआ है। ठीक है, अगर स्पेसिफिकेशन वाइज बात करें तो इस प्रोसेसर के अंदर 4 कोर्स है और 4 थ्रेड्स है, जो कि 7 जनरेशन तक ऐसा ही होता था जाके, जबकि अब मतलब 8 जनरेशन का जो intel का कोर सीरीज का प्रोसेसर आया तो उसके अंदर दो दो कोर्स एक्स्ट्रा कर दी गई हैं। ठीक है, और ये intel ने मतलब बहुत लेट किया, लेकिन कम से कम चलो कर दिया है, मतलब कोर्स बम्प अप कर दिया है। तो जैसे कि मैंने बोला कि ये i5 series का प्रोसेसर है, थर्ड जनरेशन का है, इसके अंदर 4 कोर्स है और 4 थ्रेड्स है, इसकी कैश मेमोरी 6 मेगाबाइट्स है, इसकी TDP 77 watts है, जो कि मेरे ख्याल से ठीक है। ठीक है, वैसे तो आजकल के i5 की जो नॉर्मल TDP होती है वो भाई 65 वाट्स ही होती है, लेकिन क्योंकि ये पुराने जनरेशन का है तो मतलब कि ओल्ड आर्किटेक्चर है तो थोड़ा बहुत तो इनएफिशिएंट रहेगा ही लेटेस्ट के मुकाबले, तो थोड़ा TDP ज़्यादा है, इसलिए मैंने एंटेक का A30 cooler भी साथ में लिया था ताकि जो इसकी बूस्ट क्लॉक है मैं उसको बराबर से अचीव कर पाऊँ। तो इसकी जो बेस फ्रीक्वेंसी है वो है 3.4 गीगाहर्ट्ज़ और इसकी जो बूस्ट क्लॉक है वो 3.8 गीगाहर्ट्ज़ है। अब देखो, बूस्ट क्लॉक्स इसकी 3.8 गीगाहर्ट्ज़ है। इसका मतलब ये नहीं कि आपको भी मतलब ऑल कोर पे 3.8 गीगाहर्ट्ज़ मिलेगा। हो सकता है ये सिंगल कोर टर्बो हो, और ये भी हो सकता है कि आपका जो चारों कोर्स है वो चारों का चारों मतलब 3.8 अचीव कर पाए, जब तक कि कंडीशंस ऑप्टिमल रहे, मतलब कि आपके पास बराबर कूलिंग रहे, आपका मदरबोर्ड बराबर से पावर डिलीवर कर पाए और आपके जो cpu के टेम्परेचर्स है वो भी बराबर है, तब जाके जो भी मतलब बूस्ट फ्रीक्वेंसी है उसे आपका प्रोसेसर अचीव कर पाएगा। अब देखो मेरे केस में ऐसा है ना कि मैं जब विंडोज परफॉर्मेंस मोड में यूज करता हूँ या फिर गेमिंग करता हूँ या प्रोडक्टिविटी का मतलब जनरल कोई भी काम करता हूँ, ठीक है, तो मुझे अच्छा खासा बूस्ट क्लॉक मिल जाता है। मतलब कि नॉर्मली जो बूस्ट क्लॉक है वो 3.8 गीगाहर्ट्ज़ तक चला जाता है, मतलब 3 कोर्स 4 कोर्स में भी जाता है, लेकिन वो कुछ सेकंड के लिए रहता है। और वही अगर मैं स्ट्रेस टेस्ट लगाता हूँ या फिर बेंचमार्क करता हूँ, जैसे कि एडा 64 हो गया, बहुत ही ज्यादा मतलब कि स्ट्रेस डाल देता है cpu के ऊपर, तो उसके अंदर मेरी जो टोटल मतलब बूस्ट क्लॉक्स है वो सिर्फ 3.6 गीगाहर्ट्ज़ तक ही जा पाती है ऑल कोर्स के ऊपर। तो मैं आपको इतना बोल सकता हूँ कि मेरा जो स्पेसिफिक प्रोसेसर है उसकी जो बूस्ट क्लॉक है ऑल कोर में, मतलब कि पूरे जितने भी चारों के चारों कोर्स हैं सभी के अंदर 3.6 गीगाहर्ट्ज़ तक स्टेबल जाता है, मतलब कि इसके ऊपर नहीं जाता है। और क्योंकि मैंने एंटेक का A30 cooler लगाया हुआ है, तो वैसे तो मेरा कैबिनेट बहुत ही घटिया क्वालिटी का है और एयरफ्लो अच्छा नहीं है, फिर भी मेरा जो मैक्स टेम्परेचर्स हैं वो कुछ अराउंड 69 टू 70 डिग्री सेल्सियस तक आते हैं, मतलब कि फुल लोड के अंदर। और माइंड रखो कि ये बारिश का महीना है तो मतलब थोड़े टेम्परेचर्स कम है, ठीक है। गर्मी के मौसम में हो सकता है कि 75 डिग्री तक ये प्रोसेसर मेरा वाला जो मैं स्पेसिफिक बात कर रहा हूँ वो चला जाए। हो सकता है कि आपका जो प्रोसेसर है वो अच्छा खासा बिंड हो तो आपका ऑल कोर पे 3.8 जाए और थोड़ा कम टेम्परेचर प्रोड्यूस करे। तो not all processors are same, लेकिन मतलब वही एवरेज आप उसी के आसपास मतलब कुछ अनुमान लगा सकते हो कि आपको ज्यादा कुछ खास बूस्ट क्लॉक नहीं मिलेगा, वही 3.7 3.8 ही मिलेगा, ठीक है। और हाँ, अगर आप विंडोज का परफॉर्मेंस मॉनिटर यूज कर रहे हो ना अपना बूस्ट क्लॉक देखने के लिए, तो मैं आपको बता दूं कि वो हाईली अनएक्यूरेट है, क्योंकि मेरे सिस्टम के ऊपर वो बताता है कि 4.2 गीगाहर्ट्ज़ तक जा रहा है, जबकि मेरा जो प्रोसेसर वो मैक्स अचीव कर सकता है सिर्फ 3.8 गीगाहर्ट्ज़, ठीक है। तो मैंने सिनी बेंच भी रन किया, मैंने पावर सेवर मोड में रन किया और मैंने फिर बाद में परफॉर्मेंस मोड में भी रन किया। तो अगर आप विंडोज 10 में सिनी बेंच रन कर रहे हैं इस प्रोसेसर के ऊपर और बैकग्राउंड में कोई ऐप्स नहीं चल रहा है, मतलब परफॉर्मेंस मोड पे यूज कर रहे हो, तो आपको 510 मिलेगा स्कोर सिनी बेंच का। विंडोज 7 में भी 510 ही मिलेगा। और फिर विंडोज 7 में अगर आप पावर सेवर मोड में भी यूज कर रहे हो ना तो आपको कुछ 500 के आसपास स्कोर मिल जाएगा। लेकिन विंडोज 10 के अंदर वहां पे थोड़ा बहुत आपका जो स्कोर है वो गिर जाएगा, मतलब कि 480 या 485 के आसपास आएगा। तो इससे मालूम पड़ता है यार कि विंडोज 10 कितना ज्यादा एफिशिएंट है पावर सेविंग के मामले में। तो वैसे तो सब स्पेसिफिकेशंस की बात हो गई, सब फलाना ढेकाना सब हो गया, अब परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं। तो जैसे कि मैं आपको बता ही चुका हूँ कि ये प्रोसेसर अप्रोक्सीमेटली मतलब सिनी बेंच पे स्कोर करता है 510 पॉइंट्स। वही Ryzen 3 1200 जो कि एक काफी बढ़िया प्रोसेसर है और 14 नैनोमीटर के लिथोग्राफी पे बेस्ड है, वो कुछ स्कोर करता है 550, मतलब 3.6 गीगाहर्ट्ज पे, ठीक है। अब मेरे पास तो Ryzen 3 1200 था नहीं, तो मैंने आप सभी के चाहिए पीसी वाले भाई को बोला कि आप जो अपना प्रोसेसर उसे 3.6 गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक कीजिए और उसका जो स्कोर आता है सिनेबेंच में मुझे बताइए। तो उन्होंने बताया कि अप्रोक्सीमेटली 550 आता है विंडोज परफॉर्मेंस मोड में और बैकग्राउंड में कोई भी टास्क नहीं चल रहा था। तो देखो यार, मतलब कितना ज्यादा अच्छा प्रोसेसर है ये। और हाँ, इसकी प्राइस के बारे में तो मैंने आपको बताया नहीं। अगर आप ऑफलाइन मार्केट में जाते हो, जैसे कि लेमिंगटन रोड हो गया या नेहरू प्लेस हो गया, तो वहां पे आपको अप्रोक्सीमेटली 4300 से लेके 4500 के आसपास में मिलेगा। और मुझे ये प्रोसेसर 4300 में मिला था। लेकिन अगर आपके पास कोई ऑफलाइन मार्केट का एक्सेस नहीं है तो आप उसे अली एक्सप्रेस से मंगा सकते हो, क्योंकि फिलहाल इंडियन रुपीज की वैल्यू थोड़ा कम है यूएस डॉलर के मुकाबले में, तो शायद ये प्रोसेसर आपको 4500 के ऊपर ही मिलेगा, ठीक है, मतलब 4600 4700 ऐसे मिलेगा। लेकिन फिर भी यार 4700 में आज आप देख लो कि कौन सा ऐसा प्रोसेसर है जो कि इस प्रोसेसर के लेवल का परफॉर्मेंस देगा। मेरे ख्याल से कोई भी नहीं। यहाँ तक कि जो लेटेस्ट पेंटियम का G5600 आया वो भी इतना परफॉर्मेंस नहीं देगा। और वही अगर राइजन को भी उसके स्टॉक स्पीड पे छोड़ दिया जाए, मतलब कि 3.1 गीगाहर्ट्ज, तो Ryzen 3 1200 को भी ये प्रोसेसर बीट कर देता स्कोर के मुकाबले में, क्योंकि स्टॉक स्पीड में मेरे ख्याल से कुछ 480 के आसपास स्कोर आता है Ryzen 3 1200 का, और इस प्रोसेसर का 3.6 गीगाहर्ट्ज पे मतलब टर्बो बूस्ट पे मतलब 510 का स्कोर आता है। तो ओवरऑल यार गेमिंग के अंदर ये प्रोसेसर काफी कमाल का है और इसके ऊपर मैंने गेम्स भी खेले हुए हैं। CPU usage मतलब काफी कम हो गया मेरे पेंटियम के मुकाबले। अब ये तो ऑफकोर्स होना ही था यार, सबसे पहले तो वो पुराने जनरेशन का प्रोसेसर था, तो 32 नैनोमीटर से डायरेक्टली 22 नैनोमीटर पे ट्रांजिशन होना, आपको परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट तो दिखेगा ही, आपको IPC का भी इंप्रूवमेंट दिखेगा। ऊपर से इसकी क्लॉक स्पीड ज़्यादा है, क्योंकि मेरा जो पुराना प्रोसेसर था वो सिर्फ 2.6 गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक था और ये प्रोसेसर 3.4 पे क्लॉक्ड है, ऊपर से 3.8 तक इसकी बूस्ट जाती है। तो परफॉर्मेंस में तो आपको बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस दिखेगा। हाँ, लेकिन अगर आपके पास सेकंड जनरेशन का अगर मदरबोर्ड है ना, तो उसके अंदर आपको शायद बायोस अपडेट की जरूरत पड़े। वैसे तो जिन सेलर से मैंने बात किया था उन्होंने बोला कि सेकंड जनरेशन और थर्ड जनरेशन के मदरबोर्ड में बायोस अपडेट की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मतलब आप वेरीफाई कर लेना। मैं मतलब इसका कोई गारंटी नहीं ले रहा हूँ कि आपको बायोस अपडेट करना पड़ेगा अपने मदरबोर्ड का कि नहीं, ठीक है। लेकिन सच बोल रहा हूँ यार, अगर आप 4300 स्पेंड कर रहे हो तो मेरे ख्याल से ये प्रोसेसर आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। अगर आपके पास मतलब सेकंड जनरेशन या थर्ड जनरेशन का मदरबोर्ड ऑलरेडी पड़ा हुआ है तो इसके अलावा आपके पास कोई अच्छा ऑप्शन है ही नहीं। अब ये प्रोसेसर इतना ज्यादा पावरफुल है ना कि इसके साथ आप GTX 1060 6 GB का ग्राफिक कार्ड भी पेयर कर सकते हो। मैं मानता हूं कि अगर आप कोई हैवी टाइटल जैसे कि AAA title हो गया कोई लेटेस्ट वाला वो खेल रहे हो तो उसके अंदर आपका CPU usage हो सकता है 95, 100 भी जाए, लेकिन वो तो i3 8100 के साथ भी होता है, तो इसके साथ तो हम लोग एक्सपेक्ट ऐसा करेंगे ही, ठीक है। लेकिन नॉर्मली अगर आप 1080p पे मतलब मीडियम सेटिंग्स पे गेमिंग कर रहे हो या फिर 720p पे हाई सेटिंग्स पे, तो इसके साथ आप काफी मजा ले सकते हो इस प्रोसेसर के साथ। तो ओवरऑल अगर मैं बोलना चाहूँ ना तो ये processor best value for money अगर आपके पास सेकंड जनरेशन या थर्ड जनरेशन का मदरबोर्ड है, ये ना ही ज्यादा आपको कॉस्ट कर रहा है, काफी ज्यादा पावरफुल प्रोसेसर है, आपका प्रोडक्टिविटी का काम अच्छे से हो जाएगा, आपका गेमिंग का काम अच्छे से हो जाएगा। और आप चाहे तो इसके साथ आप GTX 1060 6 GB तक का ग्राफिक्स कार्ड पेयर कर सकते हैं। तो इसी के साथ बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। अगर आपको ये जो बैकग्राउंड में गेम चल रहा है मतलब कि ये जो GamePlay ये पसंद आता है तो मैं आपको अपने भाई के चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाके फॉलो कीजिए उसे, क्योंकि वो मेरे ख्याल से एलियन वर्सेस प्रेडेटर का पूरा सीरीज अपलोड करने वाला है। तो उसके चैनल को आप चेक कर लीजिएगा, मैं आई बटन पे भी डाल दूंगा और डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक डाल दूंगा। अगर आप मेरे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए Amazon affiliate link से आप शॉपिंग भी कर सकते हो, ये इनडायरेक्टली मेरे चैनल को हेल्प करेगा और आपको एक्स्ट्रा कॉस्ट भी नहीं करेगा। और हाँ गाइस, अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है ना तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो, और सब्सक्राइब कर रहे हो ना तो बेल आइकन पे प्लीज क्लिक कर देना, ठीक है। और बाकी Social Media के भी लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है, अगर आपको फॉलो करना है तो आप उन्हें फॉलो कर सकते हैं। तो अब मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।